Welcome back dear subscribers. तो आज की इस video पर मैं आपको दिखाने वाला हूं कैसे आप VN app में सिनेमैटिक स्टाइल में टेक्स्ट इंट्रो एडिटिंग कर सकते हो। जी हां, बिल्कुल मूवीज के जैसा। तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा देखें और चलिए अब हम अपने वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो को एडिट करने के लिए आपको दो एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ने वाली है। एक VN app, इस ऐप में हम पूरा वीडियो को एडिट करेंगे, और एक Pixel Lab app. Pixel Lab app की मदद से हम कुछ इस तरह का जो टेक्स्ट होते हैं ना उसे क्रिएट करेंगे। ओके, तो ये दोनों एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा और इन एप्लीकेशन के बारे में अगर आपको और जानना है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले आप अपने पिक्सल लैब को ओपन करना, कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। Then आपको यहाँ पे 3 डॉट के ऊपर क्लिक करना है और इमेज साइज के ऊपर जाके कस्टम के ऊपर क्लिक करना है एंड यूट्यूब थंबनेल इसे सेलेक्ट कर लेना है एंड ओके करना है। तो आप देख सकते हो इस रेशो में आ जाएगा। एक आपको यहाँ पे टेक्स्ट भी देखने को मिलेगा, इसके ऊपर ही आप रहना और यहाँ पे आपको जो ये वाला ऑप्शन देखने को मिला सेकंड नंबर पे, इसके ऊपर आपको क्लिक करना। फिर एडिट के ऊपर क्लिक करके जस्ट यहाँ पे अपना आप टेक्स्ट लिख सकते हो जो भी आपको लिखना हो। लाइक मैं यहाँ पे सिंपली सा सिनेमैटिक लिख देता हूँ। उसके बाद ओके कर देना है। फिर इसे आप यहाँ पे सेंटर में रखने की कोशिश करना एंड सेंटर में रखने का एक शॉर्टकट भी है, आप यहाँ स्क्रॉल करोगे तो आपको रिलेटिव पोजीशन का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ क्लिक कर देना तो ये सेंटर में आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद इसका फॉन्ट आपको चेंज करना होगा, तो आप यहाँ स्क्रॉल करना, स्क्रॉल करोगे तो आपको एक फॉन्ट का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करके ये वाला फॉन्ट को आपको सेलेक्ट करना है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये जो अमेरिका कैप्टन है ना, अमेरिकन कैप्टन, इसे सेलेक्ट करना है। अब ये जो होता है फॉन्ट वो हर एक पिक्सल में नहीं होता है, इसे आपको ऐड करना पड़ेगा। तो आप ये जो सेकंड वाला ऑप्शन आपको दिख रहा है माई फॉन्ट का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना, फिर आपको यहाँ पे क्लिक करना है या फिर फर्स्ट वाले पे भी क्लिक कर सकते हो। इसके ऊपर क्लिक करके जस्ट आप यहाँ से फॉन्ट को सेलेक्ट कर लेना। फॉन्ट का लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से गेन कर सकते हो। वहाँ से गेन करने के बाद डाउनलोड के ऊपर क्लिक करना, फिर अपने इस फॉन्ट को सेलेक्ट करके जस्ट ऐड कर देना, तो आपका जो फॉन्ट होगा वो ऐड हो जाएगा। मेरा पहले से एडेड है, फिर भी आप यहाँ देख सकते हो स्टार्टिंग में ऐड हो गया, ठीक है। फिर इसे सेलेक्ट करके ओके कर देना। नाउ अब इसे आपको फिर से आपको अच्छा से यहाँ बीच में रखना है, तो वही टेक्निक अपनाते हैं, इसके ऊपर जाके इसके ऊपर क्लिक कर देंगे, हो गया। अब इसी को आपको कॉपी कर लो, इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपको कॉपी का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना, यहाँ पे इसका साइज थोड़ा छोटा कर देना एंड जो आपको सेकेंड लाइन लिखना वो लिख देना। लाइक यहाँ पे मैं सिनेमैटिक ट्रेलर लिखने वाला हूँ, सो उसे लिख देते हैं एडिट के ऊपर जाके।
Then उसके बाद ओके कर देना है, ठीक है। उसके बाद इसे अच्छे से आप यहाँ पे एडजस्ट कर लेना। Then आपको यहाँ पे ये जो दो लेयर दिख रहे हैं ना, इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करके इन दोनों को आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। सेलेक्ट हो गया। फिर इसमें बीच में आपको एक मर्ज का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना, ओके करना, ये मर्ज हो जाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे थर्ड वाले बटन के ऊपर क्लिक करना है, स्क्रॉल करना है, यहाँ पे टेक्सचर का एक आपको ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना। फिर इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और एक इमेज सेलेक्ट करना है। उस इमेज का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से आप उसे गेन कर सकते हो। मैं इसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। इसे सेलेक्ट करना और बीच वाले कलर को सेलेक्ट करके ओके करना है। आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो इमेज वो ऐड हो चुका। ओके, अब इसका जो बैकग्राउंड है उसे जस्ट आपको रिमूव करना होगा। तो ये जो फोर्थ वाला ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक करके ट्रांसपेरेंट के ऊपर क्लिक कर देना, बैकग्राउंड रिमूव हो जाएगा। फिर शेयर वाले बटन के ऊपर क्लिक करके जस्ट यहाँ से सेव करना है, बट सेव करने से पहले कस्टम के ऊपर क्लिक करके अल्ट्रा सेव कर लेना, फिर सेव के ऊपर क्लिक कर देना। तो आपको जो इमेज होगा इस तरीके से आप क्रिएट कर सकते हो। और यहाँ से आप क्रिएट कर लेना जितने भी आपको इमेजेस या टेक्स्ट की ज़रूरत होगी। लाइक ये प्रेजेंटेड बाय Ka Production मैंने लिखा है अपने चैनल के नाम, आपको कुछ भी लिख सकते हो जैसा आपका टॉपिक होगा, ठीक है। अगर आप एक लेटर वाला टेक्स्ट बनाना चाहते हो तो वो और भी ज़्यादा ईजी है, ठीक है। आपको सिर्फ क्या करना होगा, यहाँ पे टेक्स्ट लिखना होगा, ये जो मर्ज वगैरह हमने किया उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सिर्फ आप यहाँ पे इसको मैं डिलीट करता हूँ, टेक्स्ट के ऊपर जाना, ठीक है। एंड यहाँ पे जो भी आपको टेक्स्ट लिखना होगा उससे आप लिख लेना। लाइक मैं यहाँ पे स्टार्ट लिखता हूँ एंड ओके करना है। फिर आपको यही फॉन्ट वगैरह सेलेक्ट करना हो जो कि हमने स्टार्टिंग में किया है। जब आपका यहाँ पे टेक्स्ट ऐड हो जाएगा उसके बाद आपको सिर्फ टेक्सचर के ऊपर जाना, ठीक है। ये जो ए वाला ऑप्शन है इसी में आप रहना एंड यहाँ पे टेक्सचर के ऊपर जाना और डायरेक्ट आप यहाँ पे इमेज के ऊपर जाके जस्ट उस वाले इमेज को सेलेक्ट कर लोगे तो ये जो टेक्स्ट होगा इसमें ये वाला इफेक्ट आ जाएगा एंड आपका ये बन जाएगा, ठीक है। उसके बाद सेव वगैरह कर लेना। अब हम एडिटिंग स्टार्ट करते हैं और मैं आपको बताऊं एडिटिंग बहुत ही आसान होने वाली। फ़ोटो बनाने में ही थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा, एडिटिंग में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। आप VN app को ओपन करना, कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। Then आपको प्लस वाले बटन के ऊपर क्लिक करना है और न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक करके जस्ट आपको यहाँ पे कोई सा भी एक इमेज सेलेक्ट कर लेना है या फिर वीडियो, ठीक है। लाइक मैं फोटोज़ वाले सेक्शन के ऊपर जाके यहाँ पे कुछ भी सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे कि अपना ही एक इमेज सेलेक्ट करके नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देता हूँ, आप भी कर देना, ओके। उसके बाद आपको वीडियो के लास्ट में जाना है, एक इनपुट टाइटल करके मिलेगा, इसे डिलीट कर देना और ये जो आपको ऑप्शन देखने को मिला ना प्लस वाला, इसके ऊपर आपको क्लिक करना। फिर यहाँ पे materials का ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करके ब्लैक कलर को सेलेक्ट कर लेना है, ओके। तो ये ऐड हो गया। अब आप अपनी फ़ोटो को हटा सकते हो, तो डिलीट कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये इमेज ऐड हो चुका है। अब इसका जो ड्यूरेशन होगा उसे आपको इंक्रीज़ कर देना है, जितना टाइम तक आप बनाना चाहते हो। आप 30 सेकेंड तक बना सकते हो, 15 सेकेंड का भी बना सकते हो, ठीक है। मतलब जितना आपको रिक्वायर्ड होगा उतना आप इंक्रीज़ कर लेना। उसके बाद यहाँ पे ओरिजिनल के ऊपर क्लिक करके आपको जस्ट 16:9 को सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे जस्ट आपने जो टेक्स्ट वगैरह लिखा है उसे ऐड करना होगा और म्यूजिक ऐड करना है। तो सबसे पहले आपको म्यूजिक ऐड कर लेना क्योंकि उसी के अकॉर्डिंग एडिटिंग होगा। तो यहाँ पे क्लिक करना, म्यूजिक के ऊपर क्लिक करना, फिर my music में आपको क्लिक करना है और म्यूजिक लाइब्रेरी के ऊपर जाके जस्ट म्यूजिक को सेलेक्ट कर लेना है। और म्यूजिक का लिंक मैंने दे दिया है डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहाँ से गेन कर सकते हो। अगर यहाँ पे आपको ढूंढने में टाइम लग रहा है तो आप यहाँ पे बैक कर लो, सर्च वाले ऑप्शन के ऊपर जाओ, यहाँ पे ट्रेलर लिख देना, उस म्यूजिक का नाम ट्रेलर ही है, ठीक है। यहाँ पे आ जाएगा, फिर यूज़ के ऊपर क्लिक कर लेना है और ओके कर देना है। तो आपको जो म्यूजिक है वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा, आप देख सकते हो, ठीक है। मैं जैसे कि आपको बताया इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहाँ से इसे गेन कर सकते हो। अब सबसे पहले आपको इसमें बीट मार्किंग करना होगा, मतलब जहाँ जहाँ बीट्स आ रहे हैं वहाँ वहाँ आपको मार्क कर लेना है ताकि ईजिली आप एडिटिंग कर पाओ। तो बीट मार्किंग करने के लिए आपको इसके ऊपर क्लिक करना होगा, बीट का आपको ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना, then आप इसे प्ले करना। प्ले करोगे तो आपको सुनाई देगा कि स्टार्टिंग में ही एक बीट है यहीं पे, तो आप इसके ऊपर क्लिक करना, बीट ऐड हो जाएगा। फिर आप इसे प्ले करोगे, फिर आपको बीट सुनाई देंगे। जहाँ जहाँ आपको बीट से सुनाई देते हैं वहाँ वहाँ पे आपको इस तरीके से जस्ट ऐड कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे सारा बीट्स ऐड कर लिया, आप भी इस तरीके से ऐड कर लेना। उसके बाद ओके कर देना, मीन्स डन कर देना है। तो ये हो चुका। अब आपको यहाँ पे आपका जो टेक्स्ट है उसे ऐड करना है, तो उसे ऐड करने के लिए थर्ड वाले बटन के ऊपर आपको क्लिक करना, फिर उसके बाद वीडियो एंड फोटो के ऊपर क्लिक करना और यहाँ पे फोटोज वाले सेक्शन के ऊपर जाके अपने फोटोज़ को आपको सेलेक्ट करना जिन्हें आप यूज़ करने वाले हो। लाइक मैं स्टार्टिंग में इसे रखने वाला हूँ तो इसे हम सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद इसका साइज़ को थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देना है, ठीक है। उसके बाद जहाँ से आपका ये बीट आ रहा है ना, उससे थोड़ा सा पहले आके इसको रख देना, ठीक है, लाइक इस तरीके से। Then इसको आपको जस्ट सेकेंड वाले बीट तक रखना होगा, तो आप यहाँ से इसे स्क्रॉल करते हुए सेकेंड वाले बीट के पास आ जाना, लाइक यहाँ पे, तो यहाँ पे आ जाएंगे, बट बीट से थोड़ा सा पहले ही रखना है, ठीक है, लाइक इतना दूर में, मीट से थोड़ा सा डिस्टेंस आप रखना, ठीक है। अब उसके बाद इसमें आपको एक छोटा सा एनिमेशन बनाना होगा, इसके ऊपर क्लिक करके स्टार्टिंग में आपको की फ्रेम के ऊपर क्लिक कर देना है, ये ऐड हो जाएगा। फिर आप लास्ट में जाना एंड यहाँ पे एक की फ्रेम लगाना, ठीक है, और इसका साइज थोड़ा इंक्रीज कर देना लास्ट वाला में, ओके। उसके बाद मोशन के ऊपर जाके इसके ऊपर क्लिक करना, यहाँ पे आपको एक फेड का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है, आउट में जाना है, इसमें भी फेड को सेलेक्ट करना है और डन कर देना है। तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का यहाँ एनिमेशन बन जाएगा, ओके। अब उसके बाद आपको यहाँ पे जस्ट एक बैकग्राउंड ऐड करना होगा जो कि टेक्स्ट में इफेक्ट प्रोवाइड करेगा, ठीक है। तो उसे ऐड करने के लिए फिर से आपको इसी के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पे आप क्लिक करोगे, वीडियो एंड फोटो के ऊपर क्लिक करना एंड वीडियो वाले सेक्शन में ही रह के जस्ट उस वाले ओवरले को आपको सेलेक्ट करना है, ये वाला, ठीक है। एंड हाँ, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप वहाँ से इसे गेन कर सकते हो, ठीक है। तो इसे हम सेलेक्ट कर लेंगे, ये ऐड हो जाएगा। अब उसके बाद इसे आपको ऊपर करना है, मीन्स अभी जो आपने इमेज ऐड किया उसको ऊपर करना और इसका जस्ट साइज को थोड़ा सा आप इंक्रीज वगैरह कर लेना। जस्ट आपको इतना दूर तक रखना है ना जहाँ में ये एक बार इस तरीके से बन जाता हो, लाइक।
ये कम्प्लीटली इस तरीके से इतना दूर में आया, सो इतना दूर तक हम ट्रिम कर देंगे। उसके बाद इसका साइज को इंक्रीज़ कर देना है कुछ इस तरीके से। उसके बाद आपको इसका ब्लेंडिंग को चेंज करना होगा, तो स्क्रॉल करना, यहाँ पे आपको एक ब्लेंडिंग का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। फिर जस्ट कलर बर्न को सिलेक्ट करना है, ठीक है, और ओके कर देना है। Then इसे ना आपको अपना टेक्स्ट से पहले रखना है, तो साइज मतलब यहाँ से इसे रख देंगे, ठीक है। अब आप यहाँ पे देख पाओगे ये वाला जो एनिमेशन है वो बन गया। ओके, एनिमेशन बन चुका है। अब हमें सिर्फ बैकग्राउंड की ज़रूरत तो पड़ेगी, तो जस्ट इसके ऊपर फिर से आप क्लिक करना, वीडियो एंड फोटो के ऊपर क्लिक करना और यहाँ पे इस वाले बैकग्राउंड वीडियो को सेलेक्ट करना। अगेन इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। फिर इसे भी आपको ऊपर करना होगा इन सभी के और पूरा लास्ट तक रख देना है, ठीक है। एंड इसे पूरा वीडियो में अच्छे तरीके से एडजस्ट करके उसके बाद इसका भी ब्लेंडिंग आपको चेंज करना होगा, तो ब्लेंडिंग के ऊपर आना, ब्लेंडिंग के ऊपर आके जस्ट आपको लाइटन को सेलेक्ट करना है, ठीक है, then done करना है। तो आप देख पाओगे ये वाला बिल्कुल परफेक्ट ऐड हो गया। ओके, अब उसके बाद आपको सिर्फ यहाँ पे सिनेमैटिक बार ऐड करना है, तो इसके ऊपर क्लिक करके जस्ट आप वीडियो एंड फोटो के ऊपर जाना, फोटोज़ में जाके इस वाले सिनेमैटिक बार को ऐड कर देना। इसे भी आप पूरा ऊपर में रख देना इन सभी के, ठीक है, लाइक इस तरीके से, और अच्छे से आपको स्क्रीन में फिल कर देना। Then आप देख सकते हो हमारा जो ये एनिमेशन वो बन गया। अब जो भी एलिमेंट आपने यहाँ यूज़ किया इन सभी का ड्यूरेशन पूरा वीडियो के लास्ट तक कर देना है। लाइक जो सिनेमैटिक बार्स हमने ऐड किया या फिर ये जो बैकग्राउंड में हमने जस्ट इमेज ऐड किया है वो सभी को पूरा वीडियो के लास्ट तक रख देना है, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हो स्टार्टिंग वाला जो ये एनिमेशन है वो बन गया। अब सिमिलरली आप सारा बना सकते हो, लाइक यहाँ पे जहाँ से हमारा सेकेंड बीट आ रहा है आप यहाँ पे आना एंड उसके बाद सेकेंड इमेज को मतलब सेकेंड टेक्स्ट को ऐड करने के लिए इसके ऊपर क्लिक करना, वीडियो एंड फोटो के ऊपर जाके फोटोज वाले सेक्शन के ऊपर जाके यहाँ से सेकेंड वाले टेक्स्ट को सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। ये ऐड हो गया। अब इसे आपको यहाँ पे अच्छा से एडजस्ट करना है। सेम काम करना होगा, की फ्रेम के ऊपर जाके एक यहाँ लगाना होगा, एक आपको लास्ट में ऐड करना होगा। लाइक ये तो यहीं तक रहेगा ना हमारे बीट के पास तक, तो यहीं तक रहेंगे और की फ्रेम लगाएंगे और लास्ट वाले की फ्रेम में इसे थोड़ा सा जूम करना है, मतलब बिल्कुल सेम स्टेप है, ठीक है। फिर आप यहाँ मोशन के ऊपर जाना, इन में फेड, आउट में फेड और डन करना है। ओके, बिल्कुल सेम स्टेप है। और यहाँ पे ये जो आपने बनाया है ना ये वाला, इसी को जस्ट डुप्लीकेट करके यहाँ यूज़ कर लेना, बार बार क्यों मेहनत करना, ठीक है। तो इस डुप्लीकेट वाले को यहाँ पे आपको यूज़ कर लेना है। Then आप देख सकते हो बिल्कुल सेम यहाँ पे सेकेंड वाला भी बन गया। ओके, तो इस तरीके से आप बना सकते हो, काफ़ी इजी है। आपको सिर्फ यहाँ पे सारे टेक्स्ट को ऐड करते जाना है एंड बन जाएगा। मैं आपको करके दिखाता हूँ। लाइक आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने सारा यहाँ पे ऐड कर लिया, जैसे कि ये स्टार्टिंग वाला था हमारा और उसके बाद यहाँ से ये जो सेकेंड वाला था ये तो मैंने आपको ऐड करके दिखाया है। थर्ड वाला आप देख सकते हो यहाँ ऐड हो गया, ठीक है। उसके बाद ये जो लास्ट में सिर्फ हमें टेक्स्ट को रखना था, मतलब इसमें कोई इफेक्ट की ज़रूरत नहीं थी, तो सिर्फ मैंने यहाँ पे टेक्स्ट को रखते गया, मतलब यहाँ पे सिर्फ हमने इमेज को ऐड किया, इसमें कोई एनिमेशन वगैरह की ज़रूरत नहीं, तो सिर्फ रख दिया हमने इसे बीट के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो इस तरीके से करके आप इसे बना सकते हो, काफ़ी ईजी है। अब उसके बाद इसे एक्सपोर्ट करने के लिए यहाँ पे आपको क्लिक करना एंड उसके बाद क्वालिटी को पूरा मैक्स करके एक्सपोर्ट कर लेना। I hope आपको हर एक स्टेप पता चल चुका है और अब आप आराम से बना सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।